दोस्तों, अगर आप ctet दिसंबर 2024 का एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो जैसा कि ctet का जो फॉर्म है वो फिलअप हो रहा है, 17 सितंबर से स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो लास्ट डेट है वो 16 अक्टूबर तक है। तो इसके बीच ही आपको फॉर्म फिलअप करना है। ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थियों के कुछ ना कुछ डाउट है एग्जाम सिटी को लेकर के, तो B Ed D El Ed code को लेकर के जो उनकी डिग्री है उसमें कौन सा यू जो कोड है वो यूज़ करना है, और फॉर्म फिलअप करने में बहुत सारे अभ्यर्थियों से कुछ ना कुछ mistake हो गई है, तो वो कैसे करेक्ट हो पाएगा, correction होगा या नहीं होगा, उससे कोई इशू तो नहीं होगा, तो सब कुछ हम लोग इसके बारे में डिटेल में जानने वाले हैं। आप सभी बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए हुए। दोस्तों नए हो Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ctet से रिलेटेड या किसी भी शिक्षक भर्ती से रिलेटेड हर ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। सबसे पहले दोस्तों एग्जाम सिटी को लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट आए, तो सबसे पहले हम लोग इसी पे बात करने वाले हैं। एग्जाम सिटी को लेकर के दोस्तों मैंने स्टेट वाइज जो है सभी का किस किस स्टेट में कहाँ कहाँ पे जो है उस स्टेट के किस किस सिटी में आपके ctet के सेंटर्स बनाए जाएंगे पूरा डिटेल मैंने आप सभी को दे दिया है। जिन अभ्यर्थियों ने उसको नहीं देखा उस वीडियो को मैं वहाँ यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पिन कर दे रही हूँ, आप लोग उसका पूरा डिटेल देख लेंगे, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। चाहे आप यूपी से हों, बिहार से हों, या फिर झारखंड से हों, चाहे छत्तीसगढ़ से हों, या फिर महाराष्ट्र से हों, दिल्ली से हों, जहाँ के भी हों, हर स्टेट का मैंने जहाँ पे ctet के सेंटर्स बनाए गए हैं, जिस सिटी में बनाए गए हैं, मैंने पूरा डिटेल दिया है, तो आप लोग देख लीजिएगा। दूसरी बात, यहाँ पे उन अभ्यर्थियों की ये कमेंट है, उनका होम टाउन कहीं और पर है, वो रह कहीं और पर रहे हैं, उनका ये कमेंट है कि मैम क्या हम जो है जहाँ रह रहे हैं यहाँ का सेंटर डाल सकते हैं, किसी अदर स्टेट का जो है वहाँ पे हम सेंटर डाल सकते हैं, क्या हमें वहाँ का वहाँ पे सेंटर्स मिल जाएगा? तो बिल्कुल, अगर आपको फर्स्ट चॉइस जहाँ पे चाहिए, चाहे आप मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं बता रही हूँ, अगर आप यूपी से हैं और आप जो है दिसंबर में आपको लग रहा है कि हम यूपी नहीं जा पाएंगे, आप दिल्ली में रह रहे हैं, तो आप दिल्ली को सिलेक्ट करिएगा फर्स्ट पे। और जो दिल्ली की सिटी अगर आप देखेंगे, सिटी में जो है सिर्फ दिल्ली ही दिया गया है, ना नॉर्थ साउथ इस तरह के करके कोई चीज़ें नहीं दी गई हैं, सिर्फ दिल्ली। तो अगर आप दिल्ली ही सिलेक्ट करेंगे तो वो आपके आसपास मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब दूसरे में अगर आप देखेंगे तो दिल्ली का ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा क्योंकि वहाँ पे एक ही सिटी में दिया गया है। तो आपके आसपास जो दिल्ली के आसपास और हैं, जैसे यूपी का आप सेकंड पे ले सकते हैं, नोएडा या ग्रेटर नोएडा को ग्रेटर नोएडा को जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। थर्ड नंबर पे जो आपके आसपास जो स्टेट है उसकी जो सिटी नज़दीक हो, उस तरह से आप फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ में सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल मैं बता रही हूँ, उड़ीसा से एक कैंडिडेट का जो है कमेंट था, आज ही आया हुआ है। उनका कहना है कि मैम जो है उड़ीसा में अगर देखें तो सिर्फ दो सिटी दिखा दिख रही है ctet के जो सेंटर्स बनाए गए हैं, तो क्या मैम मैं उन दो सिटी को सेलेक्ट कर लूँ या फिर थर्ड फोर्थ फिर फिर उन अदर कुछ नहीं दिखा रहा है तो मैं उनको जो है फिर से वहाँ पर सिलेक्ट कर लूँ, यानी थर्ड फोर्थ में भी वो वही कर लें। तो ऐसा मत करिए आप लोग, ऐसा करिए जैसे उड़ीसा में अगर दो सिटी दिखा रहा है आपको तो फर्स्ट में जो आपके नज़दीक है आप उसे सिलेक्ट कर लें, सेकंड नंबर पे जो दूसरी सिटी है उसको सिलेक्ट कर लें। हाँ, जो दिख रहा है सिर्फ वही करना है, उसके अलावा अगर आप अपने मन से चाहें कि हम सिटी को सिलेक्ट कर लें तो आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो ctet की तरफ से जो सेंटर्स बनाए गए उसी सिटी में उसी में आपको मिलेगा, ना कि आप जो चाहेंगे वो मिलेगा।
जो पूरी लिस्ट आई है ctet की, जो सेंटर लिस्ट की, वो मैंने आप सभी को दिखाई है। जो उसमें नेम है वहीं पे सेंटर बनेंगे, इसके अलावा कहीं नहीं बनेंगे। अब यहाँ पे सेकंड में जो दो उड़ीसा में दो सिटी दी गई है, आप ये तो सिलेक्ट कर लिया। अब तीसरे पे आप करिए, क्या करिएगा कि तीसरे पे जो अब वहाँ का शो ही नहीं करेगा, तो आप उड़ीसा के साइड में जो अदर स्टेट हैं, जैसे आपका पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, और झारखंड हुआ आपका, और एक छत्तीसगढ़ है और आंध्र प्रदेश है। तो आपके आसपास जो स्टेट हैं, जो सिटी आपको लग रहा है कि आपके आप जहाँ रह रहे हो उसके पास से जो सिटी नज़दीक है, तो थर्ड पे आप उसे सेलेक्ट कर लें, फोर्थ पे आप अगला उसी तरह से सेलेक्ट कर लें। तो अगर आपके यहाँ सिटी कम है, जैसे उड़ीसा में दो सिटी है, तो इस तरह से आप साइड वाले जो स्टेट है उनकी सिटी सेलेक्ट कर लें। और दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट ही पहला जो है 99% चांस है कि आपको यहीं पे जो है फर्स्ट वाले जो आप चॉइस कर रहे हैं एग्ज़ाम सिटी को लेकर के आपको यहीं मिल जाएगा एग्ज़ाम सेंटर्स को। तो इसमें बहुत ज़्यादा फर्स्ट वाला सेकंड वाला आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, इससे थर्ड फोर्थ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। फर्स्ट में ही पहला है, सेकंड में आपको फर्स्ट में नहीं मिला तो सेकंड में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो I hope कि इससे रिलेटेड आपके डाउट क्लियर होंगे। बहुत ज़्यादा डिटेल देखना चाहते हैं तो आप ये वाली कमेंट बॉक्स में जो वीडियो उसे जा करके देख सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे कोड को लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट थे कि मैम मेरा बी है, मेरा डी है, तो आ, कौन सा कोड यूज़ करें। दोस्तों देखिए, अगर आपने डी कर रखा है और आपके जो है यहाँ पे देख सकते हैं सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with a least fifty percent marks and passed or pursuing second year diploma in elementary education by whatever name. अगर आपने देखिए यहाँ पे मैं कंफर्म बता रही हूँ, अगर आपने डीएलएड कर रखा है तो यहाँ पे फर्स्ट टू फिफ्थ में और सिक्स टू एट वाले में यानी सेकेंड पेपर में भी आप कोड वन वन ही यूज़ करिएगा अगर आपने डीएलएड कर रखा है तो। अगर आपने बीएड कर रखा है तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दिया है अगर आपने बीएड कर रखा है, ये तो मैंने डीएलएड का बता दिया, अगर आपने डीएलएड कर रखा है तो फर्स्ट टू फिफ्थ और सिक्स टू एट दोनों में जो है जो क्वालिफिकेशन पूछा गया आपका minimum educational qualification code first first use करिएगा। अगर मान लीजिए आपने बीएड कर रखा है तो बीएड में देख सकते हैं at least fifty percent marks either in graduation और in post graduation and passed our pursuing bachelor in education BEd. अगर आपने बीएड कर रखा है तो आपको जो सिक्स टू एट वाला है इसमें आपको सेकेंड कोड यूज़ करना है, यानी कोड नंबर टू ये आप देख सकते हैं। तो अगर आपने डीएलएड कर रखा है तो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के लिए कोड फर्स्ट ही यूज़ करना है। अगर आपने बीएड कर रखा है तो आपको जो है कोड टू यूज़ करना है, ठीक है। इसको लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के मन में डाउट थे, बहुत सारे कमेंट आए हुए हैं, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे बहुत सारे अभ्यर्थियों से गलती भी हुई है, कुछ के कमेंट आए कि मैम मैंने फोर्थ को सेलेक्ट कर लिया, फिफ्थ को सेलेक्ट कर लिया, तो क्या ये करेक्शन हो पाएगा। तो दोस्तों देखिए, अगर आपने अभी फाइनल सबमिट नहीं किया होगा ना अपने फॉर्म को, यानी फ़ी पेमेंट नहीं किया होगा, तो आप करेक्शन कर सकते हैं। तो बहुत सारे अभ्यर्थियों के ये भी कमेंट आए कि मैम मैंने फाइनल सबमिट कर लिया, उसके बाद ये सारी चीज़ें पता चली हैं। तो अगर आपने फाइनल सबमिट कर लिया तो अब आप इसमें करेक्शन कुछ नहीं कर पाएंगे। करेक्शन तभी कर पाएंगे जब आपका ये विंडो ओपन होगा, यानी जो सत्तर सोलह तक आपकी डेट दी गई है, सोलह अक्टूबर तक। इससे पहले आप इसमें कुछ भी करेक्शन नहीं कर पाएंगे। सोलह अक्टूबर के बाद जो आपकी करेक्शन की डेट दी जाएगी, तीन दिन डेट दी जाती है ctet correction के लिए, फॉर्म के लिए, तो आप उसमें जो है करेक्शन कर पाएंगे, बट इसमें नहीं कर पाएंगे। और रही इसकी बात, काफ़ी अभ्यर्थियों के मतलब मैम फॉर्म रिजेक्ट तो नहीं होगा, तो ऐसा भी कुछ नहीं है। जब तक कि आपका करेक्शन का टाइम आएगा तो आप उसमें करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी उन, उन अभ्यर्थियों के कमेंट थे भी, भी थे कि मैम क्या हम जो है फिर से फॉर्म फिलअप कर दें, बहुत ज़्यादा इशू तो नहीं होने वाला इससे, तो ऐसा नहीं है, करेक्शन का टाइम दिया जाएगा, आप उस टाइम पे करेक्शन कर लीजिएगा। अभी क्या क्या करना है मैं वो भी चीज़ें बता दूँगी। तो ये था आपको कोड को लेकर के मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। और इसके अलावा दोस्तों, जैसे मैं बार-बार आपसे पहले से भी बोल रही हूँ कि, कि फॉर्म को आपको बहुत अच्छे से ध्यान से फिलअप करना है, क्योंकि इसमें अगर कुछ mistake भी हो जाता है ना, तो जो आपका रिज़ल्ट आता है, जो मार्कशीट सर्टिफिकेट आती है, उस पर आप करेक्शन नहीं करवा पाते हैं। बहुत ज़्यादा दौड़ धूप करने पर भी जो है वो नहीं हो पाता है। इसलिए आपको सारी चीज़ें बहुत ध्यान से आप चेक कर लीजिए बार बार, फिर उसके बाद फाइनल सबमिट करिए। जब तक आप फ़ी पेमेंट नहीं करते हैं तब तक भी आप जो है करेक्शन उसमें कर सकते हैं, बट अगर फाइनल आपने सबमिट कर दिया है तो आप नहीं कर पाएंगे। या तो आप फिर से फॉर्म फिलअप करें या फिर करेक्शन टाइम जो आपकी करेक्शन का टाइम जो दिया जाता है उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं। यहाँ पे देख भी सकते हैं जो दिया गया है correction update updation in details, यहाँ पे देख सकते हैं इसके बारे में। The candidates particulars can not be change edited once the examination fee has been submitted. इसमें साफ तौर पे बताया गया कि अगर आप जो है फाइनल सबमिट कर देते हैं तो फिर आप उसमें कोई चेंज नहीं कर पाएंगे, उसे एडिट नहीं कर पाएंगे। However the facility of correction in the particulars except except city of examination may be made available on the portal during the specified period which will be notified on the website of ctet. यहाँ पे देख सकते हैं the board will not be responsible for any consequence uh, arising out of non-acceptance of any correction, addition, del-, uh, deletion in any particular once filled in the application form, whatever uh, the reasons may be. अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से आप लोग ध्यान दीजिएगा, the candidates shall be permitted to make online correction in their following particulars. Uh, for example में देख सकते हैं name, father and mother name, date of birth, category, differently abled category, paper opted, paper first हो या फिर सेकेंड हो, subject to availability of capacity in particular city, subject for paper second, language first and second opted, addresses of correspondence and the name of the institution, college, university from where he she has obtained his her B Ed degree, diploma in elementary education. अगर आपके फॉर्म फिलअप करने में ऐसी कोई भी mistake हुई है, ऐसी कोई भी गलती हुई है, तो जो करेक्शन की डेट आएगी, करेक्शन जो टाइम होगा, आप उस टाइम के अंदर आप करेक्शन कर पाएंगे। साफ तौर पे यहाँ पे बताया गया है। This facility of correction will be provided only once fee once remitted shall not be refunded और adjusted for future test under any circumstances. तो आप इस चीज़ को समझ पा रहे हैं, आपके name, father name, mother name, date of birth, category को लेकर, डिफरेंट एबल्ड कैटेगरी को लेकर के, पेपर फर्स्ट सेकंड से रिलेटेड आपके कॉलेज इंस्टीट्यूशन यहाँ पे देख सकते हैं डिग, डिग्री से रिलेटेड डिप्लोमा जो आपने बी एड डी जो भी कर रखा है, तो ऐसी कोई mistake है आप correction करना चाहते हैं तो जो correction की डेट आएगी उसी पर कर पाएंगे, इससे पहले नहीं कर पाएंगे। अगर इससे पहले आपको लग रहा है कि हमें फिर से फॉर्म फिलअप करना चाहिए तो आप फॉर्म तो फिलअप कर सकते हैं, बट आप इतना क्यों करेंगे, थोड़ी सी अगर mistake है तो correction का टाइम दिया जाएगा तो आप उसमें correction कर पाएंगे। तो I hope कि दोस्तों आपके इससे रिलेटेड बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट आए थे, आ, उनके अंदर डर बना हुआ है, जाहिर सी बात है फॉर्म फिलअप कर रहे हैं कुछ ना कुछ mistake हो जाता है, जिसकी वजह से जो आपका रिजल्ट है, जो आपकी सर्टिफिकेट है, जो मार्कशीट है, उसकी वजह से प्रभावित होती है। तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान देनी है और एक्टिव रहना है। जो correction का टाइम है उस टाइम पर जो है आपको correction करना पड़ेगा। बाकी दोस्तों इससे रिलेटेड अब आपके मन में कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसे रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.